स्वागत है बच्चों आपका SelfStudy के चैनल में। और आज हम अपनी english grammar की जो बेसिक हमने शुरू किया था उसको आगे बढ़ा लेते हैं। और आज हम अपनी इस वीडियो में Semi Verb क्या होती हैं उसके बारे में हम जानेंगे। दरअसल इसके बारे में हम ऑलरेडी पता कर चुके हैं। जो पिछली वीडियो अगर आपने बेसिक की देखी हो जिसके अंदर मैंने gerund, present participle, past participle, infinitive ये करवाए थे, तो आपको पता है कि Semi Verb किसको कहते हैं। तो ये एक तरीके की प्रैक्टिस कह सकते हो और इसके अंदर कुछ नए कॉन्सेप्ट आने वाले हैं, उन सब चीज़ों को हम देखेंगे। और अब कोई नया बच्चा इस वीडियो को देख रहा है तो देखो उसके तो समझ में कुछ भी नहीं आने वाला, क्योंकि इसमें कॉन्सेप्ट आगे बढ़ चुका है। और ये वाली वीडियो अगर आपको समझनी है तो एक अलग से playlist मैंने बना रखी है english grammar के नाम से ही, तो जाकर वहां पर वो सारी वीडियोस आप देख लीजिए ताकि आप लोगों को ये वीडियो समझ में आ जाए। तो अब बिना टाइम गवाए अपना आज का कॉन्सेप्ट स्टार्ट करते हैं। ओके, मैंने इसको नाम दिया है Semi Verb, कि सेमी का मतलब होता है हाफ और वर्ब का मतलब होता है क्रिया, यानी अर्ध क्रिया किसको कहते हैं, यानी Semi Verb अब किसको कहेंगे इसके बारे में हम जानने वाले हैं। देखिए पिछली वीडियो में या कहें कि जो हमारी बेसिक की जो लास्ट वीडियो गई है उसके अंदर मैंने आप लोगों को जीरंड, Present Participle और Past Participle, Past Participle और Infinitive ये मैंने आप लोगों को करवाए थे। और इसमें बताया था कि ये बने हुए किससे हैं। ये बने हुए तो वर्ब की बेस फॉर्म से ही हैं, एक तरीके से वर्ब से ही तो बने हुए होते हैं। तो जब ये वर्ब से बने हुए होते हैं तो इनके अंदर कुछ गुण पाए जाते हैं, कुछ गुण पाए जाते हैं। जैसे साइंस में बात होती है ना, कुछ इसके गुण पाए जाते हैं, कुछ उसके गुण पाए जाते हैं, तो ये वाली बात है। तो इसके अंदर भी कुछ गुण पाए जाते हैं, वर्ब से बने हैं तो भैया वर्ब के भी गुण पाए जाएंगे, तो इसके अंदर वर्ब के गुण पाए जाते हैं। तो वर्ब से बन रहे हैं तो आधे वर्ब के गुण हो गए और आधे उसके गुण हो गए जो ये जो बनने वाला है। अभी फिलहाल उसके बारे में मैं डिस्कस करूंगा, ज़्यादा पेचीदा नहीं करते हैं। तो अर्ध क्रिया इसको कहेंगे कि जिसमें थोड़े बहुत वर्ब के गुण पाए जाएं और इनके अंदर वो गुण पाए जाते हैं। क्लियर? इसको सारे को रफ करते हैं और यहाँ पर सेंटेंस को ब्रेक करने की बात करेंगे हम। टोटल आपके सामने ये मैंने पांच सेंटेंस लिखे हैं। देखो आपको करने हैं, पहले फर्स्ट ट्राई आपको करना है कि इन सेंटेंस को ब्रेक कैसे करना है। ये आप जानते हैं, मैंने आपको सिखाया हुआ है। जो नहीं आता होगा उसको बेशक छोड़ देना, वो काम मेरा है आगे करवाने का। लेकिन जितना मैंने करवा रखा है, जितना आपको आता है उतना करने की कोशिश करिए ताकि इस वीडियो का आपको बेनिफिट मिल पाए। सिंपल सी बात है, जब तक आप अपनी पेन और कॉपी में मतलब अपना खुद का दिमाग यूज नहीं करेंगे ना, जब तक अपना पेन नहीं चलाएंगे तब तक चीज़ें नहीं होंगी। मैं तो करवा के चला जाऊंगा, ज़्यादा वीडियो लेंथी तो नहीं करने वाला हूँ इस वीडियो को। तो पाँच दस, पाँच दस के पंद्रह मिनट की जो वीडियो होगी, आपका टाइम ऐसे ही निकल जाएगा, कुछ सीखोगे नहीं इससे। तो बेस्ट ये रहेगा कि वीडियो यहीं पॉज करिए और करिए, इनको ट्राई करिए।
ओके, उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने ये जो सेंटेंस है वो करने की कोशिश की होगी, और नहीं किए तो अभी भी मौका है कर लीजिए। ओके, अब आते हैं अपने पहले सेंटेंस के ऊपर। जो पहला सेंटेंस है, the teacher punished him for shouting loudly. इस सेंटेंस को ब्रेक करते हैं। जैसा मैंने सिखा रखा है कि अब सेंटेंस को ब्रेक करने की शुरुआत किससे करेंगे, सेंटेंस को वर्ब, वर्ब से, वर्ब से, बेस फॉर्म से नहीं, वर्ब से ही हम सेंटेंस को ब्रेक करेंगे। तो सेंटेंस में वर्ब क्या है, सेंटेंस में वर्ब है पनिश्ड, तो यहाँ पर पनिश्ड पे चले गई तो ये होगी वर्ब। सेंटेंस किसमें है, एक्टिव में या पैसिव में, ये मैंने समझा रखा है कि एक्टिव सेंटेंस और पैसिव सेंटेंस, ये सेंटेंस एक्टिव में है तो यहाँ पर टीचर क्या बनेगा, इस पनिश का डूअर, तो यहाँ पर ये हो गया सब्जेक्ट। पनिश्ड किसको कर दिया भाई, पनिश्ड कर दिया हिम को, तो हिम बनेगा ऑब्जेक्ट पनिश्ड। आपको पता है वर्ब से व्हाट या होम के रिप्लाई वर्ब के ऑब्जेक्ट होते हैं। फॉर क्या है, फॉर है प्रीपोजिशन, और मैंने बता रखा है कि प्रीपोजिशन के बाद हमेशा इसको अपना एक ऑब्जेक्ट चाहिए। सिंपल सी बात है, जब भी प्रीपोजिशन आएगी, प्रीपोजिशन का एक रूल चलता है कि हमें कि कहता है कि जब भी मुझे यूज करो तो मेरे बाद एक ऑब्जेक्ट दे देना। और आपको बता रखा है कि ऑब्जेक्ट बनने की पावर दो ही लोगों के पास है, या तो एक नाउन के पास है या एक प्रोनाउन के पास है। तो यहाँ पर आप फोर प्रीपोजिशन देखेंगे तो इसके बाद आपको कहीं पर भी प्रोनाउन तो दिखेगा नहीं, तो रही नाउन की बात, अब नाउन ढूंढ लेते हैं। तो यहाँ रहा शाउटिंग, आपको याद हो तो मैंने कहा था वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीन काम कर देती है। फिर से मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, एक मिनट, यहाँ इसको रफ करके मैं आप लोगों को यहाँ पर फिर से याद दिला देता हूँ ताकि आप लोगों की रिवीजन हो जाए। तो वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी मैंने आप लोगों को कहा था कि तीन काम करती है। वो तीन काम कौन कौन से हैं, एक है नाउन बनना, एक है एडजेक्टिव बनना और एक है वर्ब बनना। क्लियर? अब इस इस वर्ड के ऊपर आते हैं शाउटिंग। क्या ये वर्ब हो सकती है? क्या शाउटिंग को हम वर्ब कह सकते हैं? अगर इसको वर्ब कहोगे तो इससे पहले एक हेल्पिंग वर्ब होगी ना। मैंने कहा था कि भैया तीन सेंटेंस, तीन टाइप के टेंस होते हैं अपने पास, पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, और हर एक का कंटिन्यूस कंटिन्यूस, जैसे present continuous, past continuous, future continuous तो होता ही है, और हर एक में वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी आती ही आती है। तो हम कैसे पता करेंगे कि कौन से टेंस की बात हो रही है? इससे पहले एक हेल्पिंग वर्ब लगी हुई होती है। थोड़ा सा मैं गहराई में लेके गया हूं आप लोगों को, मतलब जो चीजें मैंने ऑलरेडी बता रखी हैं, डिस्कस कर चुका हूं मैं, फिर से ये दोबारा से इसलिए कर रहा हूं कि शायद कोई बच्चा नया देख रहा हो, उसको ये देखने के लिए कि क्या इसमें कराया गया, तो उसको भी ध्यान में रखते हुए मैं थोड़ा सा बैक से करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको यह पता चला कि वर्ब की बेस फॉर्म के साथ हमेशा हेल्पिंग वर्ब तो आनी जरूरी ही है, क्योंकि ये तीनों टेंस में आता है। तो हमें टेंस का कैसे पता चलेगा, वो ये हेल्पिंग वर्ब बताएंगे। इसको हेल्पिंग वर्ब नाम ही इसलिए दिया गया है सहायक। सहायक क्यों? क्योंकि सहायता ही तो करती है कि टेंस कौन सा है। अगर ये वर्ब होती तो इससे पहले हेल्पिंग वर्ब ना होता, बेशक होता। तो हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो मैं कह सकता हूं कि यहाँ पर वर्ब नहीं है।
दूसरा, अगर इसको एडजेक्टिव बोलेंगे तो एडजेक्टिव बोलेंगे तो सिंपल सी सिंपल सी बात है कि एडजेक्टिव जो है वो किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करती है। अरे इसका काम ही क्या है एडजेक्टिव का? एडजेक्टिव का काम यह है कि मुझे बनाया इसलिए गया है कि जब भी मैं इसे यूज करूं मैं किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करूं। क्वालिफाई इन द सेंस कि किसी नाउन या प्रोनाउन के बारे में बता दूं। अब यहां पर इसको आप अगर एडजेक्टिव बोलते हो तो इसके बाद नाउन कहाँ है? कोई नाउन नहीं, कोई प्रोनाउन नहीं, तो इसलिए ये एडजेक्टिव भी नहीं। सिंपल इसी ये बात हो गई। अब बचा क्या? ये नाउन ही तो बचा, तो नाउन है ये। और इस फ्लोर प्रीपोजिशन को नाउन ही तो चाहिए था, कोई एडजेक्टिव थोड़ा ना चाहिए था, कोई वर्ब थोड़ा ना चाहिए थी। तो ये सारी चीजों से मैंने देख लिया ये नाउन है, नाउन है तो यहाँ पर ये जीरंड कहलाएगा, इसका आई फाई नाम जीरंड कह देंगे उसको। क्लियर हुआ यहाँ पे। अब ये एक वर्ड यहाँ बचता है, इसको कहेंगे लाउडली। इस सेंटेंस का मतलब है टीचर ने पनिश किया उसे तेज चिल्लाने के लिए, टीचर ने पनिश किया उसे तेज चिल्लाने के लिए। अब एक चीज बताओ मुझे, ये जो लाउडली है वो क्वालिफाई किसको कर रहा है? इसको मैं आपका अगर पार्ट्स ऑफ स्पीच बताऊं तो पार्ट्स ऑफ स्पीच है इसका एडवर्ब। अब ये एडवर्ब है और मैंने कहा रखा है कि एडवर्ब जो है वो किस किस को क्वालिफाई करता है, फिर भी यहाँ पर लिख देता हूँ। एडवर्ब जो है वो तीन चीज़ों को क्वालिफाई करता है, जितना मैंने अभी तक आप लोगों को बताया है। एक वर्ब को क्वालिफाई करता है, एक एडजेक्टिव को क्वालिफाई करता है और एक खुद एडवर्ब को क्वालिफाई करता है। तीन लोगों, तीन चीज़ों को क्वालिफाई कर देता है ये। अब ये एडवर्ब है, अब जब सोच कर एक बार वीडियो पॉज करके सोचना जरा ये किसको क्वालिफाई कर रहे हैं यहाँ पे। ओके, आपने अगर अपना गैस कर लिया है तो अच्छी बात है, नहीं किया है आपको नहीं समझ में आया तो अब समझ में आ जाएगा। भाई ये शाउटिंग ज्यादातर बच्चों ने कोशिश किया होगा, अरे शाउटिंग सर ये वर्ब को क्वालिफाई कर रहा है, पनिश को क्वालिफाई कर रहा है, लगाओ लगाओ सर इसको पनिश को लगाओ। मैंने कहा अगर एक चीज जरा अगर आप सोचो, आप पनिश को अगर क्वालिफाई करवा रहे हो लाउडली से, तो पनिश, ये जो लाउडली एक वर्ड है मतलब तेजी से, तो ये तेजी से पनिश को कैसे क्वालिफाई कर सकते हैं? यानी उसको पनिश किया तेजी से, मतलब ये कौन सा आ, इसको आप क्वालिफाई करने लग गए भाई? इसका मतलब तो तेज चिल्लाने से होगा ना, लाउडली। भाई ये तो बोलने को तेज से बोला, चिल्लाया तेज से, ये तो उस चीज को क्वालिफाई करेगा। तो ये इस वर्ब को तो किसी कीमत पे भी क्वालिफाई नहीं कर रहा। ये क्वालिफाई किसको कर रहा है? ये क्वालिफाई कर रहा है इस शाउटिंग को। अब अपने पे चीज पे आते हैं, ये शाउटिंग को क्वालिफाई कर रहा है। सर ये तो आपने कहीं पर भी नहीं लिखा कि नाउन को क्वालिफाई कर देगा, आपने तो लिखा वर्ब को क्वालिफाई करेगा, एडजेक्टिव को क्वालिफाई करेगा, एडवर्ब को क्वालिफाई करेगा, कहाँ है नाउन इसमें? तो अब जरा याद करो मैंने क्या कहा था। मैंने कहा हम क्या कर रहे हैं, हम कर रहे हैं Semi Verb. स्टार्टिंग में बोला ना मैंने आप लोगों को कि अर्ध वर्ब, अर्ध गुण, मतलब आधे गुण होंगे इनके अंदर। भैया ये जो शाउटिंग है वो बना हुआ किससे है? वर्ब से ही तो बना हुआ है, वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी, वर्ब से ही तो बना हुआ है यहाँ पे। अगर वर्ब से बना हुआ है, काम नाउन वाले कर रहा है, लेकिन वर्ब का तो बना हुआ है, वर्ब के तो कुछ अंश होंगे इसके अंदर, और उन्हीं वर्ब का गुण होने के कारण ये क्या कहता है, मैं अपने लिए एडवर्ब भी लगवा सकता हूं।
आई बात समझ में? ये जो लाउडली है वो इस नाउन को क्वालिफाई कर रहा है। क्यों कर रहा है? क्योंकि वर्ब से बना हुआ है, अर्ध वर्ब है, इसको Semi Verb बोलेंगे, इसलिए अपने लिए एडजेक्टिव, एडवर्ब, इवन अपने लिए एक ऑब्जेक्ट भी रख सकता है। आने वाली वीडियो के अंदर मैं ये सारी चीजें करवाने वाला हूं आपको कि अपने लिए ऑब्जेक्ट भी रख सकते हैं, इनको ये भी बोलेंगे, सारी चीजें करवाएंगे हम। तो यहाँ पर क्या सीखा इस सेंटेंस में? हमने ये सीखा कि शाउटिंग जो है वो अपने लिए एडवर्ब भी लगवा सकता है, यानी एक नाउन जो अपने लिए एडवर्ब भी लगवा सकता है। आई बात समझ में? यहाँ पर द आर्टिकल है, ये मैं लिखता नहीं हूं, आप लोगों को पता है कि तीन ही आर्टिकल होते हैं, ए एन द। अगले सेंटेंस पे आते हैं। अगला सेंटेंस है they have pacified the fighting bulls. Pacified का मतलब होता है शांत करना। They have pacified the fighting bulls. अब इसमें वर्ब क्या है? पैसिफाइड होगी, वर्ब होगी पैसिफाइड, मेन वर्ब। हैव क्या है? हैव हेल्पिंग वर्ब। किन्होंने पैसिफाई कर दिया? दे ने, तो दे बन गया सब्जेक्ट। अब किसको, किसको पैसिफाई कर दिया, किसको शांत कर दिया? अरे बुल्स को फाइट, तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट, द आर्टिकल है। अब एक वर्ड यहाँ पे रहता है फाइटिंग, इसको क्या बनाएंगे? आ जाओ जरा, इसको क्या बनाते हैं? फिर से वही अपनी तीन चीजें। हम इसको, हम इसको क्या वर्ब बना सकते हैं फाइटिंग को? अगर वर्ब बना दिया तो अपने लिए हेल्पिंग वर्ब मांगेगा, तो हेल्पिंग वर्ब नहीं है, क्लियर हुआ। क्या हम इसे नाउन बना सकते हैं? अगर आपने इस फाइटिंग को नाउन बनाया तो ये भी नाउन है, ये भी नाउन है, दो नाउन बैठे एक साथ, तो दो नाउन एक साथ कैसे आ सकते हैं? अरे भैया दो नाउन आप एक साथ लगाओगे तो बीच में कंजंक्शन चाहिए कि, और दोनों के दोनों इस वर्ब के लिए ऑब्जेक्ट बनने की कोशिश करेंगे। बिना कंजंक्शन के, बिना उसका, बिना मोटिव के आप इसको नाउन कैसे बना सकते हो? तो ये नाउन भी नहीं है। दूसरी, अब दो चीज खत्म होगी, एक चीज बचती है एडजेक्टिव। अब जरा देखो ये एडजेक्टिव है या नहीं। अरे एडजेक्टिव कहता है कि भैया मुझे जब भी यूज करो मेरे लिए एक नाउन या प्रोनाउन ला दो जिसको मैं क्वालिफाई कर रहा हूं। इसके बाद एक नाउन तो लिखा तो हुआ है बुल्स, अब जरा हिंदी बना के देख लो इसकी, क्या कर रहा है कि नहीं कर रहा। They have pacified the fighting bulls, अरे उन्होंने शांत कर दिए लड़ते हुए बैलों को। इस फाइटिंग ने इस बुल्स को क्वालिफाई किया है कि नहीं किया? अरे बेशक किया। कैसे बुल्स थे? लड़ रहे थे वो। ये जो लड़ना जो है इस बुल्स को ही तो क्वालिफाई कर रहा है, तो इसको बोलेंगे एडजेक्टिव। और इसका हाई फाई नाम मैंने कहा था आप लोगों को कि Present Participle बोल लो इसको, तो यही है वो आपके सामने Present Participle, ये यही है Present Participle. क्लियर? तो अगले सेंटेंस पे चलते हैं हम। अब यहां पर एक छोटी सी चीज और बता देता हूं मैं आप लोगों को इसी सेंटेंस में। देखो जो Present Participle होता है ना, जिसको क्वालिफाई कर रहा होता है, Present Participle जिसको क्वालिफाई कर रहा होता है, जिस भी नाउन या प्रोनाउन को जिसको भी क्वालिफाई कर रहा होता है, एक्चुअल में जिस जो ये बाद में जो चीज आ रही है वो इसका डूअर होता है जनरली, सामान्यतः। जैसे ये मैंने कहा फाइटिंग बुल्स, लड़ते हुए बैल, इस फाइटिंग ने इस बुल्स को क्वालिफाई कर दिया। लेकिन दरअसल एक चीज देखो तो ये लड़ने का काम कर कौन रहा है? ये बुल्स ही तो कर रहे हैं भाई, ये इसको क्वालिफाई कर रहा है। एक Present Participle जनरली बोल रहा हूं, जिस भी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करता है, एक्चुअल में वो नाउन या प्रोनाउन उस काम को कर रहे होते हैं। तो ये बुल्स जो हैं वो इस फाइटिंग को ही काम को तो कर रहे हैं। अब मैंने ये बात क्यों बोली है, आगे चलेंगे तो इस चीज को मैं एक यूज लूंगा इस चीज का मैं, ताकि आप लोगों को कॉन्सेप्ट की क्लियरिटी करवा सकूं अच्छे से मैं। तो अभी बात बोल दी है, अपने दिमाग में डाल लो, अच्छी बात है, नहीं आई तो कोई बात नहीं, आने वाले टाइम में फिर से आएगी, फिर से रिपीट कर लेंगे इस चीज को, टेंशन नहीं लेने का है। अगले सेंटेंस पे आते हैं, थर्ड सेंटेंस पे, sleeping on the floor was the main reason for your back pain. अब यहां पर वर्ब देखते हैं, तो वर्ब है यहां पर वॉज, तो वॉज क्या है? मेन वर्ब, क्लियर। ऑन क्या है? प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट, तो फ्लोर बनेगा, प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट दा है आर्टिकल, क्लियर। फॉर फिर से यहाँ पे प्रीपोजिशन है, और प्रीपोजिशन के बाद फिर से आते हैं उसके आर्टिकल, क्या कहते हैं उसको, फिर से दिमाग से निकल गया, ऑब्जेक्ट। यहां पर इसका ऑब्जेक्ट कौन बनेगा? बैक पेन। ये दोनों के दोनों ही ऑब्जेक्ट बनेंगे, बैक पेन, क्योंकि दोनों एक ही नाउन का काम कर रहे हैं, इसके लिए इनको बोलते हैं, देखो दो वर्ड मिलके एक नाउन का काम करते हैं ना, उनको बोलते हैं कंपाउंड नाउन। तो ये कंपाउंड नाउन है, तो कंफ्यूज नहीं होने का है कि सर क्या एक ही नाउन होता है क्या, दो वर्ड भी हो सकते हैं भैया नाउन। ये रहे आपके सामने कंपाउंड नाउन बोल दिया मैंने इनको। अब यूअर क्या कर रहा है, इनके ऊपर अधिकार जताने वाला पोसेसिव एडजेक्टिव। अब यहां पर एक बात याद करो पुरानी, जब मैंने आप लोगों को कहा था वो दिन जब हमने ये शुरुआत की थी कि शुभारंभ किया था हमने इंग्लिश सीखने का, तो मैंने आप लोगों को बोला था कि भैया जब भी बी की फॉर्म याद हो कि जब भी बी की फॉर्म कौन कौन सी इज, एम, आर और बी, जब भी बी की फॉर्म वॉज और वर और क्या रह गई बीन, और क्या रह गई एक और रह गई बीइंग, कि भैया जब भी बी की फॉर्म मेन वर्ब बने, जब भी बी की फॉर्म क्या बने मेन वर्ब बने, इसके बाद क्या आते हैं, इसके बाद आते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। अरे मैंने नहीं बता दिए तो क्या आते हैं सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, क्यों आते हैं? क्योंकि भैया इसके अंदर एक्शन नहीं होता, एक्शन नहीं होता तो ऑब्जेक्ट नहीं आएंगे, इसके अंदर क्या आएंगे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। तो ये रीजन क्या है यहां पर, ये है सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, नाउन है, ये नाउन है। अब ये मेन क्या कर रहा है, मेन कर रहा है इसको क्वालिफाई, तो ये क्या बनेगा भैया एडजेक्टिव। दा क्या है आर्टिकल। तो ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट हुआ, ये एडजेक्टिव हुआ, ये आर्टिकल हुआ, ये वर्ब हुई, ये ऑब्जेक्ट हुआ, किसी का प्रीपोजिशन का दिया आर्टिकल हुआ, यहाँ पर फॉर प्रीपोजिशन हुई, यूअर पोसेसिव एडजेक्टिव हुआ, बैक पेन ऑब्जेक्ट हुआ। अब एक बात और याद कर लो यार, एक बात ये कि क्या कोई ऐसी वर्ब हो सकती है जिसका सब्जेक्ट ना हो?
मैंने ये बात आप लोगों को अच्छे से करवा रखी है कि जब हमारे बेसिक के लेक्चर चल रहे थे, अभी भी ये बेसिक ही है, इवन ये जो वीडियो है वो मैंने देखा, मैंने चेक किया, एटीन्थ वीडियो आ रही है अपनी english grammar में, और अब तक मैंने बेसिक बेसिक के अंदर ये एटीन्थ है और सेवनटीन पहले सेवनटीन के अंदर तकरीबन मैंने चौदह वीडियो आप लोगों को बेसिक बेसिक करवा दिया है। अब एक दो वीडियो और चलेंगे बेसिक ही, फिर आप लोगों का जो कॉन्सेप्ट जो प्रोनाउन मैंने छोड़ा था उसको कंटिन्यू कर लेंगे हम। अभी रीज़न है देखो कि मैं एकदम से चीज़ें नहीं बढ़ा सकता बहुत तेज़ी से। ये कॉन्सेप्ट ऐसे हैं कि अ-, अभी आप समझ गए ना, आने वाले टाइम में बहुत सारी चीज़ें आने वाली हैं, वो आप अच्छे से ग्रैब कर पाओगे। इसलिए मैं थोड़ा स्लो भी करवा रहा हूँ और थोड़ा टाइम लेकर भी करवा रहा हूँ, ताकि देखो मैं मेहनत कर रहा हूँ ना, तो सामने वाला एटलीस्ट उस मेहनत का मतलब उसे फल मिले। ऐसा नहीं है कि यार जल्दी जल्दी करवा दिया और उसको बस निपटा दिया मैंने, ऐसा नहीं करने का। मेरे को खुद से वो फीलिंग नहीं आती कि यार ऐसे तो लल्लू पंजू जैसी भी चीज़ें मैंने करवा दी और सामने वाले को कोई बेनिफिट नहीं हुआ। अब बस वीडियो बनाने का पर्पस थोड़ा है यार, सामने वाले को समझ भी तो आना चाहिए। तो ये चीज़ है। तो एटीन्थ वीडियो है, आप अच्छे से देख लीजिए सारी वीडियो, बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट करवाए हैं, इतना यकीन मुझ पे रखिए। ऐसा नहीं है कि फ्री है तो आप लोगों को कोई, मैंने कोई बहुत लो लेवल की चीज़ें दी नहीं, बहुत बढ़िया कंटेंट दिया है मैंने, जो अपनी क्लास में बच्चों को पढ़ाता हूँ वही मैं आप लोगों को यहाँ पर पढ़ा रहा हूँ। अब यहाँ पर अच्छा, मेरे को तो बात ही भुलवा दी यार। हाँ, ये थी बात, ये थी कि भैया कोई ऐसी वर्ब हो सकती है, कहाँ गए महेश, महेश, अरे ये रहे, क्या कोई ऐसी वर्ब हो सकती है जिसका सब्जेक्ट ना हो? अरे ये तो हो ही नहीं सकता सर, आपने तो इतनी बार बोला है कि सब्जेक्ट आएगा और वर्ब आएगा, सब्जेक्ट आएगा वर्ब आएगा, आपने तो कान खा लिए हमारे सब्जेक्ट और वर्ब के चक्कर में। तो बिल्कुल सही भाई, ये बात मैंने बोली हुई है। तो ये वर्ब रही, इसके लिए सब्जेक्ट कहाँ है? एक ही वर्ड बचता है, स्लीपिंग। अरे सर सीधा ही बोल देते ना स्लीपिंग है, इतनी क्यों घुमा रहे हो? अरे घुमा इसलिए रहे हैं क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनके ऊपर से जा रही होती है कि क्या चल रहा है, तो उनके लिए थोड़ा बहुत हम मनोरंजन कर देते हैं, बातों को घुमा देते हैं। तो स्लीपिंग यहाँ पर क्या बनेगा, इस वर्ड, इस, इस वर्ब के लिए सब्जेक्ट, तो ये सब्जेक्ट बनेगा, इसका हाई फाई नाम हम क्या कह देंगे, जीरंड। एक तरीके की ये प्रैक्टिस है, आप लोगों को मैंने पिछली वीडियो में करवाई हुई है चीजें, मैं ये प्रैक्टिस ही करा रहा हूँ और एक Semi Verb का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट यहाँ पे ऐड करवा रहा हूँ बस मैं, उनको भी Semi Verb कहेंगे। अब इस पर्टिकुलर वीडियो को मैंने Semi Verb ही नाम दे दिया है मैंने कि Semi Verb। अब इस पे रिलेटेड दो वीडियो और आएंगे ताकि आप लोगों के Semi Verb का कॉन्सेप्ट खत्म हो जाए, और इसके बाद हम प्रोनाउन का आगे का जो कॉन्सेप्ट है वो रिलेटिव प्रोनाउन करवाना है, वो हम आगे स्टार्ट कर लेंगे अपना। अब जितनी जरूरत थी या फिर कहीं जितना खत्म करवाना था करवा चुका हूँ बेसिक का, थोड़ा बहुत रिक्वायरमेंट पड़ेगी हम उसको कॉन्सेप्ट में ही करते चलेंगे आगे। तो यहाँ पर हो गया स्लीपिंग, यहाँ पे सब्जेक्ट और ये बनेगा जीरंड, यहाँ पे हाई फाई नाम इसका जीरंड हो गया। अब अगले सेंटेंस पे आते हैं, they helped the wounded soldier, help helped help, तो ये रही वर्ब।
किसने हेल्प कर दी? दे ने कर दी। भैया किसकी हेल्प कर दी? अरे सोल्जर की कर दी सर। तो ये बनेगा ऑब्जेक्ट, द आर्टिकल है। ये वाउंडेड क्या है जरा ये बताओ मुझे। इसका मतलब होता है घायल, इसका मतलब होता है घायल। ये क्या है भाई, किसको क्वालिफाई कर रहा है? देखो मैंने आप लोगों को एक चीज बोली हुई है, वर्ब की थर्ड फॉर्म। वर्ब की थर्ड फॉर्म दो काम करती है, एक तो वर्ब बनने का और एक एडजेक्टिव बनने का। तो ये वर्ब की थर्ड फॉर्म है। देखो सेकंड फॉर्म तो हो नहीं सकती, सेकंड फॉर्म इसलिए नहीं हो सकती क्योंकि इससे पहले आर्टिकल लगा हुआ है यार, इतना तो कॉमन सेंस रखो ना, वर्ब के पहले थोड़ा ना आर्टिकल लग जाएँगे। एक तो ये होगी, ये वर्ब की सेकंड फॉर्म हो नहीं सकती। दूसरी चीज, ये वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाओगे कि सर इसको वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाते हैं, मैंने कहा बहुत सही भैया, वर्ब की थर्ड फॉर्म बनाओ। देखो जैसे मैंने कहा कि वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में आईएनजी तीनों टेंस के अंदर सेम चलती है, चाहे वो प्रेजेंट हो, चाहे वो पास्ट हो, चाहे वो फ्यूचर हो, तीनों में सेम चलती है। उनके पीछे हेल्पिंग वर्ब आ रही होती है, इज एम आर आ रहा होता है, वोज वर आ रहा होता है, विल शैल बी आ रहा होता है, तब भी हमें पता चलता है कि कौन सा टेंस है। ये हेल्पिंग वर्ब का काम होता है। सेम वर्ब की थर्ड फॉर्म में वो केस होता है। देखो वर्ब की थर्ड फॉर्म जो है वो तीनों में सेम चलती है, चाहे वो प्रेजेंट की बात कर लो, चाहे वो पास्ट की बात कर लो, चाहे वो फ्यूचर की बात कर लो, तीनों में वर्ब की थर्ड फॉर्म आ रही होती है। तो हमें कैसे पता चलेगा भैया कि टेंस कौन सा है? उनसे पहले has, have, had, will, shall have ये लगे हुए होते हैं, तभी हमें पता चल पाता है कि टेंस कौन सा है। यहाँ पर जरा देखो, क्या ये वर्ब की सेकंड फॉर्म तो मैंने हटवा ही दिया, क्या ये वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी वर्ब का काम कर सकते हैं यहाँ पे? अगर आप इसे वर्ब बोल दोगे तो ये बोलेगा कि भैया लाओ मेरे लिए हेल्पिंग वर्ब लेके आओ, हेल्पिंग वर्ब नहीं है। और दूसरी चीज, इससे पहले आर्टिकल भी लगा हुआ है, तो ये दिक्कत होगी, इससे पता चला ये वर्ब का काम तो कर नहीं रहा। तो बचा क्या? बचा ये एडजेक्टिव। तो ये एडजेक्टिव है, इस सोल्जर को क्वालिफाई कर रहा है। कैसे कर रहा है? अरे भैया कैसा सोल्जर है, घायल सोल्जर है, तो ये एडजेक्टिव है। इसका हाई फाई नाम होता है Past Participle, हाई फाई नाम हो गया Past Participle. देखो एडजेक्टिव का बड़ा सिंपल सा पंगा है, वो किसी नाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करे, जस्ट सिंपल बोलो वो एक एडजेक्टिव है। और एडजेक्टिव कुछ भी हो सकता है, वो वर्ब भी हो सकती है, आपके सामने ही तो लिखा है, ये वर्ब से ही तो बना है, अर्ध वर्ब ही तो है, Semi Verb है ये एक तरीके का। क्लियर? अब अगले सेंटेंस पे आते हैं। अगला सेंटेंस है the newly elected MP took oath in the presence of the prime minister. Oath का मतलब होता है शपथ लेना। क्लियर? तो नए नए नवेले चुने हुए एमपी ने शपथ ली, किनके किनके प्रेजेंस में? प्रधानमंत्री की प्रेजेंस में, उपस्थिति में। तो इस सेंटेंस का मीनिंग ये है। अब फिर से इसको ब्रेक कर लेते हैं। अरे कहाँ जाते हो, कहाँ चले जाते हो, अरे हमें छोड़ के ये रहे। तो इसको ब्रेक करने की शुरुआत करेंगे हम वर्ब से, तो बच्चों का ध्यान जाएगा इस न्यूली, इस इलेक्टेड के ऊपर। सर इसको वो बनाओ, अगर इसको वो बनाओगे, इसको कौन सी वो बनाओगे, सेकंड या थर्ड? थर्ड बनाओगे तो दिक्कत ये हो जाएगी कि भैया इससे पहले कोई हेल्पिंग वर्ब नहीं है तो थर्ड नहीं बन पाएगी। अरे सेकंड, मैंने कहा एक बार रुक जाओ, सेकंड भी बनाएंगे इसको, आ जाओ जरा एक बार, इसको छोड़ देते हैं ना, इस वर्ड को छोड़ देते हैं। टुक, ये हम मैं इसको बना लेता हूँ, अभी आते हैं इसके ऊपर भी, इसके ऊपर आते हैं। टुक ला ली मैंने मेन वर्ब। ओथ क्या है? शपथ, जैसे अरे कहाँ कहाँ गए, कहाँ गए, अरे भैया, अरे आ जाओ, हाँ। ओथ क्या है? ऑब्जेक्ट इस टुक का। इन क्या है? प्रीपोजिशन। प्रेजेंस क्या है? इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। ऑफ क्या है? प्रीपोजिशन। द आर्टिकल है, ध्यान रखना। और प्राइम मिनिस्टर क्या है? प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। तो ये दो चीजें होगी हमारे सामने। ये द आर्टिकल है, द आर्टिकल है, यहाँ ध्यान रखना इस चीज का, ये भी आर्टिकल है। अब अगर आप इसको वर्ब बनाओगे तो ये बोलेगा मेरे लिए सब्जेक्ट लेके आओ। अब इस टुक, टुक का मतलब होता है लेना, किसने ली भैया? एमपी ने ली, तो इसके लिए तो सब्जेक्ट ये बन जाएगा यहाँ पे। इसके लिए सब्जेक्ट कहाँ से लाओगे? दूसरी चीज है भैया यहाँ पर इससे पहले तो आर्टिकल लगे हुए हैं, तो ये दिक्कत हो गई। तो इतना हमने जान लिया, इस इलेक्टेड ने, इस इलेक्टेड ने किसको क्वालिफाई किया? एक तरीके का यहाँ पे वर्ब नहीं है, वर्ब नहीं है तो ये क्वालिफाई कर रहा है, क्वालिफाई किसको कर रहा है? एमपी को कर रहा है, तो इसको बोलेंगे एडजेक्टिव, इसका हाई फाई नाम हो जाएगा Past Participle. अब ये न्यूली क्या कर रहा है भैया? न्यूली कर रहा है इस एडजेक्टिव को क्वालिफाई, ये बनेगा एडवर्ब। क्लियर? न्यूली इलेक्टेड, नए चुने हुए एमपी। तो ये जो था, ये कॉन्सेप्ट जो था, ये था Semi Verb का। Semi Verb में हमने इस कॉन्सेप्ट में जाना कि एक नाउन जो है वो अपने लिए क्या लगवा सकता है, एक एडवर्ब लगा सकता है। ये हमने पहले बार इस पहले सेंटेंस में देख लिया है। तो इसमें हमें जानने को ये मिल गया और एक तरीके की हमारी प्रैक्टिस थी ये जो पिछली वीडियो से मैंने जो आप लोगों को करवाया था वो चीज़ें आपको दोबारा से रिवाइज हो गई होंगी। अब एक कॉन्सेप्ट और हम चलते हैं, अरे आगे चलना है। ये कॉन्सेप्ट आता है डाई ट्रांजिटिव वर्ब। एक मैंने आप लोगों को देखो बेसिक, मैं फिर से पिछली वीडियो का रेफरेंस तो मैं लूंगा ही लूंगा, क्योंकि यार मैं वहां पर करवा चुका हूं और वो सारी चीजें मैं रिपीट नहीं करना चाहता, रेफरेंस जरूर लूंगा वहां से। मैं एक कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को करवाया था, उस कॉन्सेप्ट का नाम है ट्रांजिटिव वर्ब। ट्रांजिटिव वर्ब ये से याद आ रहा हो, ट्रांसफर हो जाना एक जगह से दूसरी जगह का ट्रांस मूव होना, तो ये वाली चीज़ थी, मैंने आप लोगों को चीज़ करवाई थी। तो वो वाली वीडियो के अंदर मैंने आप लोगों को बताया था कि ट्रांजिटिव वर्ब उसे कहते हैं जिस जो अपने लिए ऑब्जेक्ट रखे, और इनट्रांजिटिव वर्ब उसको कहते हैं जो अपने लिए ऑब्जेक्ट ना रखे। आई बात समझ में? याद आ गई तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आई तो वीडियो पॉज करके जाके पिछली वाली वीडियो देख लो अपना। शायद वो आप लोगों को उसके ऊपर मैंने लिखा हुआ है बेसिक्स ऑफ वर्ब का, मैंने आप लोगों को करवा रखा है, वो शायद सेकंड या फर्स्ट के अंदर, फर्स्ट के अंदर वर्ब बेसिक फर्स्ट के अंदर आप लोगों को वो चीज़ मिल जाएगी। तो मैंने आप लोगों को कराया था कि ट्रांजिटिव वर्ब उसको कहते हैं जो अपने लिए ऑब्जेक्ट रखे, और इनट्रांजिटिव वर्ब उसको कहते हैं जो अपने लिए ऑब्जेक्ट ना रखे। फिर मैंने कुछ चीज़ें बताई थी कि देखो हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी वर्ब ट्रांजिटिव और कौन सी वर्ब इनट्रांजिटिव, वो हमने रीडिंग जितना करेंगे उतने उतनी ही हमारी चीज़ें क्लियर होंगी, और बाकी इसकी कोई ट्रिक नहीं होती है यार। और अब एक कदम और आगे बढ़ रहे हैं हम, एक कदम आगे क्या बढ़ रहे हैं, देखो जैसे मैंने कहा ट्रांजिटिव, ट्रांजिटिव। तो ट्रांजिटिव भी आगे की दो चीजों में बांट दी गई है, एक ट्रांजिटिव बांटी मोनो और एक बांटी डाई। मोनो का मतलब होता है एक और डाई का मतलब होता है दो, यानी मोनो ट्रांजिटिव यानी जो अपने लिए एक ऑब्जेक्ट रखे, डाई ट्रांजिटिव जो अपने लिए दो ऑब्जेक्ट रखे, डाई का मतलब दो होता है। तो अब आओ जरा पढ़ो, टाइटल क्या लिखा है मैंने, टाइटल या हेडिंग क्या लिखा है, डाई ट्रांजिटिव वर्ब, यानी ऐसी वर्ब जो अपने लिए दो ऑब्जेक्ट रखे, और उन ऑब्जेक्ट को कहते हैं हम direct ऑब्जेक्ट और indirect ऑब्जेक्ट। हमने पढ़ा भी हुआ है, नहीं पढ़ा हुआ तो आज पढ़ लो। तो आज हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे कॉन्सेप्ट कर रहे हैं डाई ट्रांजिटिव वर्ब, जिसमें एक वर्ब अपने लिए दो ऑब्जेक्ट रखेगी और वो बिल्कुल सही होगा। आज हम इस चीज को करने वाले हैं। अब इसके अलावा ट्राई नहीं होता, क्वाड नहीं होता, मतलब दो पर ही जाके मतलब अपनी गाड़ी रुकती है, इसके बाद कुछ नहीं आएगा जिसमें कोई वर्ब अपने लिए तीन ऑब्जेक्ट रख रही है, ऐसा कुछ नहीं होगा। क्लियर? आओ जरा एक बार थोड़ा सा इन चीजों पे नजर मार लेते हैं। indirect ऑब्जेक्ट और एक direct ऑब्जेक्ट, दो ऑब्जेक्ट होते हैं, एक को एक indirect बोलेंगे और एक को direct बोलेंगे। अभी देखेंगे indirect किसको बोलेंगे और direct किसको बोलेंगे। आओ जरा, indirect उसे बोलेंगे जो हमें रिप्लाई मिले वर्ब से, वर्ब से रिप्लाई मिले किसका, to whom, for whom, from whom. ये वर्ब से अगर आप रिप्लाई लोगे ना, to whom, for whom, from whom, तो ये हमें indirect ऑब्जेक्ट देगा। और direct ऑब्जेक्ट क्या देगा, direct ऑब्जेक्ट कैसे पता करेंगे, अगर हम वर्ब से पूछें व्हाट या हुम, व्हाट या हुम का अगर हम रिप्लाई लेंगे वर्ब से तो हमें direct ऑब्जेक्ट मिलेगा। दूसरी चीज, indirect ऑब्जेक्ट जो है वो ह्यूमन बींग्स के लिए यूज किए जाते हैं। Indirect ऑब्जेक्ट ह्यूमन बींग्स के लिए यूज किए जाते हैं, वहीं direct ऑब्जेक्ट थिंग्स, चीजों के लिए यूज किए जाते हैं। क्लियर? ध्यान रखना है, indirect ऑब्जेक्ट हमें कैसे पता चलेगा, to whom, for whom, from whom यहाँ पर, और direct ऑब्जेक्ट व्हाट या हुम से, वर्ब से। क्लियर? वर्ब से व्हाट या हुम का रिप्लाई लेंगे तो हमें direct ऑब्जेक्ट पता चल जाएगा। तो पहला सेंटेंस देखो जरा, he gave me a book, he gave me a book, verb क्या है, गेव, ही क्या है, सब्जेक्ट। अब he gave to whom, he gave to whom, ये रहा। देखो अब थोड़ा सा एक कॉन्सेप्ट वाइड एंगल से सोचने की जरूरत है। मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले ये बात बोली कि दो नाउन, दो प्रोनाउन या एक नाउन या एक प्रोनाउन एक साथ नहीं आ सकते। क्यों नहीं आ सकते, जरा देखो, मैंने आपको यहाँ पर बोला था, एक मिनट, अरे चल जा यार, चल जा, यहाँ ये रहा फाइटिंग। फाइटिंग एक नाउन भी बन सकता है और बुल्स तो एक नाउन है ही। तो मैंने कहा भैया अगर इसको नाउन बना दोगे तो दो नाउन एक साथ आ नहीं सकते, ये मैंने यहाँ पर एक बात बोली थी। तो ये फिर से वही बात कि सर आपने बोला था कि दो नाउन, दो प्लस दो नाउन या दो प्रोनाउन प्रोनाउन प्लस प्रोनाउन या एक नाउन या एक प्रोनाउन एक साथ नहीं आ सकते। इनके बीच में अगर कंजंक्शन लगाएँगे तब तो आ सकते हैं, लेकिन एक साथ ऐसे यूज नहीं कर सकते। और आप तो इन्हें यहाँ पर कोई भी कंजंक्शन लगा नहीं रखी, यहाँ पर आर्टिकल लिख रखा है और सेंटेंस बिल्कुल सही है। ये कैसे? तो यही कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताना है कि अगर आप इस नज़र से देखोगे ना कि दो नाउन आए हुए हैं, दो प्रोनाउन आए हुए हैं, ये दोनों ही ऑब्जेक्ट बनने की कोशिश करेंगे, तो अगर इस नज़रिए से देखेंगे ना तो दिक्कत हो जाती है। यहाँ पे दिक्कत क्या है, अब ये देखो, अब मैं यहाँ पर कह दूँगा कि he gave to whom, he gave to whom, ये तो रिप्लाई टू हुम का है, तो इसको तो ये भी ऑब्जेक्ट है एक्चुअल में, ये भी ऑब्जेक्ट है, दोनों ऑब्जेक्ट है, लेकिन ऑब्जेक्ट में इसमें फर्क क्या है, ये indirect ऑब्जेक्ट है और ये direct ऑब्जेक्ट है। कैसे? ही गेव what, what का रिप्लाई मिल रहा है book, he gave to whom, ये टू हुम का रिप्लाई मिल रहा है, तो ये हो गया। एक तो इससे पता कर लिया। दूसरा ये ह्यूमन बीइंग होगा और ये थिंग्स होगा। एक और चीज होती है कि indirect ऑब्जेक्ट पहले आते हैं, indirect ऑब्जेक्ट पहले आते हैं, तो यहाँ पर देख लो पहले आए हुए हैं। तो इन चीजों से मैंने पता कर लिया ये indirect ऑब्जेक्ट और ये direct ऑब्जेक्ट है। अब एक सवाल उठता है बच्चे के मन में, सर मुझे कैसे पता चलेगा कि कोई वर्ड, कोई वर्ब जो है वो indirect ऑब्जेक्ट, मतलब कि डाई ट्रांजिटिव वर्ब है जो अपने लिए दो ऑब्जेक्ट रख रही है। सिंपल सा आंसर है रीडिंग। मैं करवा दूँगा कुछ वर्ब जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरत है। अगर आप लोगों को और बाकी जानना है तो आप जितनी रीडिंग करेंगे उतना ही कॉन्सेप्ट क्रिस्टल क्लियर होगा। सारी चीजें तो यहाँ नहीं हो सकती ना, मैं तो आप लोगों को एक पाथ दे सकता हूँ, आपको एक रास्ता दिखा सकता हूँ कि देखो इस रास्ते चलना है, चलना आपने ही है, मैं आपको गोद में उठा के नहीं लेके जाना वहाँ पर, चलना आपने ही है, रास्ता दिखाना मेरा काम है, वो मैं दिखा रहा हूँ कि भैया वर्ब ऐसी होती हैं जो अपने लिए दो दो ऑब्जेक्ट रख सकती हैं, और कुछ वर्ब ऐसी होती हैं जो अपने लिए एक भी ऑब्जेक्ट नहीं रख सकती, और कुछ वर्ब ऐसी होती हैं जो अपने लिए सिर्फ एक ही ऑब्जेक्ट रख पाती हैं। कुछ वर्ब ही होती हैं जो अपने लिए दो दो ऑब्जेक्ट रख पाती हैं। ये गेव जो है वो उन वर्ब में से आती है जो अपने लिए दो ऑब्जेक्ट रख लेती है। आपका क्वेश्चन यही रहेगा ना कि सर मुझे कैसे पता चलेगा, तो रीडिंग करो, न्यूज़पेपर पढ़ो, कोई नॉवल पढ़ो, जितना पढ़ोगे तभी तो पता चलेगा, तभी तो आपके सामने आएँगी वो वर्ड्स, वो शब्द आपके सामने आएँगे कि देखो यार इसने दो दो ऑब्जेक्ट रख रखे हैं, वरना कैसे पता करोगे इस चीज को। तो he gave me a book, यहाँ पर मी जो है वो indirect ऑब्जेक्ट है और बुक जो है वो direct ऑब्जेक्ट है। दो नाउन एक साथ आ गए, कैसे आए कि भैया एक को हमने indirect ऑब्जेक्ट बनाया और एक को हमने direct ऑब्जेक्ट बनाया, इसलिए आए। क्लियर? अब आगे आते हैं अगली पे। He told me a story, he told me a story, told क्या है वो अब तो किसने भैया सुनाई, ही ने, तो ही बनेगा सब्जेक्ट। भैया किसको सुनाई, टू हुम, मी, ये बनेगा indirect ऑब्जेक्ट। क्या सुनाई, टोल्ड व्हाट, स्टोरी, तो स्टोरी बनेगा ऑब्जेक्ट, वो भी direct, ये आर्टिकल है। Clear? Mohan lent Sohan some money, Mohan ने उधार दिए सोहन को कुछ रुपए, तो लेंट होगी यहाँ पे मेन वर्ब, मोहन हो गया subject, lent what money, money बनेगा यहाँ पे ऑब्जेक्ट, सम इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव, और टू हुम किसको दिए भैया सोहन, सोहन बनेगा indirect ऑब्जेक्ट, आई ओ लिखा मैंने indirect ऑब्जेक्ट। क्लियर? तो ये हो गया यहाँ पर।
दो तीन और क्वेश्चन है, हम इसको और कर लेते हैं, चार ही क्वेश्चन है। Amit sent him a letter, तो सेंट होगी मेन वर्ब, किसने भेजा भैया? अमित ने, तो अमित बनेगा यहाँ पे subject. Sent what letter, letter बनेगा ऑब्जेक्ट, direct object, a article है। सेंट हुम, टू हुम, तो ये बनेगा यहाँ पर ऑब्जेक्ट, वो भी indirect. देखो दो नाउन एक साथ आ रहे हो, दो प्रोनाउन एक साथ आ रहे हो, तो आप लोगों को ध्यान में ये रखना है कि कहीं यार वो direct और indirect वाला तो कॉन्सेप्ट नहीं आ गया हो, तो उस भी, उस नजरिए से भी आप लोगों को एक बार चीजें चेक कर लेनी है। समझ में आया? अब अगला सेंटेंस देख लेते हैं। Mohan is teaching us English. Is क्या है? हेल्पिंग वर्ब है। टीचिंग क्या है? मेन वर्ब है। टीच कौन कर रहा है? मोहन कर रहा है, मोहन बनेगा subject. Teaching what? English, English बनेगा यहाँ पर ऑब्जेक्ट। और अस क्या है यहाँ पे? Indirect object. भैया किसको पढ़ा रहे हैं? Who, to whom, us, what, English. तो वर्ब से हम रिप्लाई लेके देख रहे हैं व्हाट का या हुम का, तो हमें पता चल रहा है। अच्छा यहाँ पर देखो, he ordered them to go away. Ordered क्या होगी यहाँ पे? मेन वर्ब होगी। ही क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया। अरे भैया क्या ऑर्डर किया? जाने का, टू गो, चले जाओ, तो ये ऑब्जेक्ट है। क्या है ये ऑब्जेक्ट भैया? याद हो तो Infinitive है। Infinitive क्या होते हैं? टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म को हम Infinitive कहते हैं। टू प्लस में वर्ब की बेस फॉर्म को हम Infinitive कहते हैं। ये आ गया आपके सामने Infinitive. मैंने आपको कहा था ना कि आपके सामने अब जितने भी सेंटेंस आएंगे कहीं ना कहीं Present Participle, gerund, Past Participle, Infinitive, ये तो आएंगे ही आएंगे, ताकि आपका कॉन्सेप्ट और क्लियर होता चले। मैं रुकने वाला नहीं हूं, मैं बार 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 इन चीजों को रिपीट करूंगा ताकि आप लोगों के दिमाग में ऐसी बैठ जाए कि यार आप सोते वक्त भी अरे ये जीरंड है, ये Present Participle, आप करते ही रहे हो। तो यहां पर ये Infinitive है, ये ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है यहाँ पे। अब किनको ऑर्डर दिया? टू हुम, देम, तो ये indirect ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, ये direct. आपको पता है Infinitive क्या काम कर सकता है? तीन काम कर सकता है। तीन काम में एक नाउन बनने का, एक एडजेक्टिव बनने का और एक एडवर्ब बनने का। मैंने ये दो काम नहीं करवाए हैं, सिर्फ नाउन का काम करवाया मैंने, वो दो भी करवा दूंगा टाइम आने पर। टाइम आज इसका आ गया ना डाई ट्रांजिटिव का, ऐसे इसलिए इनका भी टाइम आ जाएगा। अभी एकदम से चीजें नहीं करवा सकता मैं। अब यहाँ पर गो अवे, अवे यहाँ पर है एडवर्ब, किसको क्वालिफाई कर रहा है? ये टू गो को कर रहा है, Infinitive को कर रहा है क्वालिफाई। सर Infinitive को कैसे कर सकते हो? तो ऑब्जेक्ट बना हुआ है, यानी एक तरीके का नाउन है। अरे भैया याद करो ये क्या है, वर्ब से बना हुआ है, तो इसको बोलते हैं Semi Verb, जो अपने लिए एडवर्ब लगवा सकते हैं। आया समझ में? अगला लास्ट सेंटेंस और देख लेते हैं। He requested us to come here. Requested हो गया यहाँ पे वर्ब, ही हो गया सब्जेक्ट, रिक्वेस्टेड what, भैया इधर आने का, ये बनेगा ऑब्जेक्ट, नाउन है, Infinitive कहेंगे इसको। Us, to us, to whom, us, तो ये बनेगा indirect ऑब्जेक्ट। भैया कहाँ आने का ऑर्डर दिया उन्होंने, क्या क्या रिक्वेस्ट की, यहाँ नजदीक आने का ऑर्डर दिया, टू कम, आने का नजदीक दिया।
हाँ, आने का ऑर्डर दिया उसने। तो हियर जो है वो इस कम को क्वालिफाई कर रहा है, एक तरीके के Infinitive को क्वालिफाई कर रहा है, ये एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ प्लेस कहते हैं इसको। कैसे लगा दिया? क्योंकि Infinitive जो है वो वर्ब से बना हुआ है, Semi Verb है तो अपने लिए एक एडवर्ब लगवा सकता है वो। तो इतनी सारी चीज़ें हमने देख ली हैं कि भैया Semi Verb क्या होते हैं, डाई ट्रांजिटिव वर्ब क्या होती हैं, और भी चीज़ें हम करने वाले हैं। मैं इसमें और ज़्यादा करने वाला था, फिर सोचा थोड़ा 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 करके आपको डोज देते हैं क्योंकि ये हैवी होने वाला है। इस वीडियो को अच्छे से देखो यार, एक नहीं दो बार इसको अच्छे से देखो ताकि चीज़ें क्लियर हो। और इसके बाद एक कॉन्सेप्ट और लेके आने वाला हूँ, ये direct और indirect ऑब्जेक्ट का पंगा आया ही क्यों, अगर एक ऑब्जेक्ट रख लेंगे तो फर्क क्या पड़ जाएगा, उसको भी करवाऊंगा मैं। और Semi Verb से रिलेटेड और भी चीज़ें आपके सामने आएंगी। फिर छोटी मोटी ट्रिक वो चीज़ें जो मुझे अब मैंने अपनी सहूलियत के लिए बच्चों को समझाने के लिए बना रखी हैं, वो भी आप लोगों को कराऊंगा। फिर हम रिलेटिव प्रोनाउन पे आगे बढ़ जाएंगे। मैक्सिमम दो वीडियो और चाहिए कि मेरे को आपका बेसिक समझाने का, फिर आपका पूरा ही बेसिक खत्म हो जाएगा। अगर थोड़ा बहुत बचा रहेगा कि वो हम सेंटेंस आगे आगे धीरे धीरे लेक्चर में ही कर लिया करेंगे। तो उम्मीद है आप लोगों को, अरे क्या कर रहे हो, हाँ अरे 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 कहाँ लगा दिया हमने वो, ये रहा। ये मैं अगली वीडियो में कराऊंगा, कहीं सोच रहे हो सर ये क्यों नहीं करा रही, अगली वीडियो में कराएंगे आप लोगों को क्लियर, क्योंकि मैं ज़्यादा कॉन्सेप्ट एक वीडियो में नहीं देना चाहता हूँ, वो वरना सर के ऊपर से जाएगा, तो इसलिए थोड़ा सा रखेंगे लेकिन इफेक्टिव वे से। अगर आप लोगों को इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फेसबुक ग्रुप का, फेसबुक पेज का और टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। वहां पर आपको लोगों को इस इस वीडियो से रिलेटेड ये जो मैंने आपको कराया इसकी पीडीएफ भी वहां मिल जाएगी। और आप खुद के नोट्स बना रहे हो तो बहुत ही बढ़िया बात है, वरना हम तो प्रोवाइड कर ही रहे हैं। दूसरी चीज़ भैया लाइक कर देना यार, हैं अच्छा खासा बढ़ा लेते हैं हमको लगता है तो, तो भैया कर दो, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो चैनल को, और एक काम कर दो दोनों के ऊपर, वीडियो के ऊपर भी और चैनल के ऊपर भी शेयर मार दो यार, इसको करो यार क्लियर। आपकी आप मतलब इसमें तो कोई कॉस्ट नहीं लगती ना, आप करोगे, आपकी इस तरी इस वे से मेरे को मोटिवेशन जरूर मिलेगी और मैं अच्छे से दिल और जान से काम करूंगा। काम तो वैसे भी कर ही रहा हूं मैं, बट और ज़्यादा एनर्जी आ जाएगी, समझो ये आपके ऊपर है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thank you for watching this video.